राशि मेष ओवरव्यू।
आज आपको अपने परिजनों का पूरा सहयोग मिलेगा। अगर आप खुद को किसी मुसीबत में पाएं तो बेहिचक अपनों से सहयोग मांग लें। जरूरत पड़ने पर आपके अपने आपकी जरूर मदद करेंगे, इसलिए मदद मांगने में कोई हिचक ना करें। आज के दिन आपको अपनों से बहुत प्यार मिलेगा।
राशि मेष रोमांस।
आज का दिन आपके लिए बहार लाएगा। आपकी हाजिर जवाबी हर एक को खुश करेगी। हर एक व्यक्ति आपके आकर्षण में आता नजर आएगा और आप खुद को किसी की ओर आकर्षित होता पाएंगे। आज का दिन आपके नए रिश्ते के लिए बहुत अच्छा है।
राशि मेष करियर।
अगर आप अपने निश्चय पर अटल रहें तो जहां पहुंचना चाहते हैं वहां पहुंच सकते हैं। आपके पास कोई जादुई छड़ी नहीं है, लेकिन अगर आप अपने काम को कड़ी मेहनत से पूरा करने की कोशिश करें तो सफल जरूर होंगे। आप अपनी क्षमता के प्रति ईमानदार रहें और नए-नए क्षेत्रों में अपनी रुचि बनाएं।
राशि मेष फाइनेंस।
आज काफी दिनों के बाद आप खरीदारी करने के लिए जाने वाले हैं। अपने मनोरंजन के लिए थोड़ा बहुत खर्च कर देना ठीक है, लेकिन सब कुछ लुटा देना ठीक नहीं है। आज आपको मनोरंजक खरीदारी और बचत दोनों का संतुलन बनाकर रखना है।
राशि मेष हेल्थ।
आज अच्छी आदतें और नियम में रहना आपके लिए लाभकारी होगा। अगर आप खुद को अच्छे खान-पान और रोजाना व्यायाम जैसी गतिविधियों में व्यस्त रखेंगे तो आप बिना परेशानी के अच्छे स्वास्थ्य को प्राप्त करेंगे। अगर आप किसी शारीरिक परेशानी या मानसिक अवरोध जैसे गुस्सा, डर आदि से परेशान हैं तो उसे टालने की बजाय उसका हल निकालने की कोशिश करें ताकि आप अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त कर सकें। दिल से अपनी परेशानी और उनके हलों के बारे में सोचें ताकि आप अपने अच्छे स्वास्थ्य को कायम रख सकें।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज कोई बड़ा आपको ऐसी सलाह दे सकता है जो जिंदगी में आपके काम आए। आप सलाह के लिए किसी को ढूंढ भी नहीं रहे थे, लेकिन फिर भी अचानक से आपको लाभकारी सलाह मिल जाएगी। इस सलाह के लिए सलाहकार को अवश्य धन्यवाद करें।
राशि वृष रोमांस।
आपके व आपके साथी के बीच आम दिनचर्या के कारण बोरियत घर कर गई है। यदि आप घंटों काम कर रहे हैं व घर पर माता-पिता, बच्चे आदि हैं, तब भी एक फोन कॉल द्वारा या फूल ले जाकर आप अपने संबंध में नई जान डाल सकते हैं।
राशि वृष करियर।
क्या आपको अपने कार्यस्थल से कोई अच्छी खबर हाल ही में मिली है? यदि नहीं मिली है तो जल्द ही मिलेगी। विद्यार्थी पढ़ाई में मन लगा पाएंगे।
विदेश से कोई अच्छी खबर आ सकती है।
राशि वृष फाइनेंस,
अगर आप आर्थिक जगत में काम कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए मददगार साबित होगा। बस एक बात का ख्याल रखिए कि निवेश के साथ साथ आपका चुनाव सही हो।
राशि वृष हेल्थ,
आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी। कुछ पुरानी बीमारियों के कारण आप परेशान और चिड़चिड़े हो गए हैं, मगर ये जानकर आपको खुशी होगी कि आज फिर से आप पहले वाले रास्ते पर आ जाएंगे। आज आप संतुलित भोजन करें और अपना ज्यादा समय टीवी देखने में ना लगाकर बाहर जाकर व्यायाम में लगाएं।
राशि मिथुन ओवरव्यू,
भविष्य की योजनाएं बनाने के लिए ये समय बहुत ही अच्छा है। आप में से जो लोग परेशानी का सामना कर रहे हैं, उन्हें अपनी रणनीति में परिवर्तन करना चाहिए ताकि आप अपने लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर सकें। ये सब करने के लिए आज से ज्यादा बेहतर दिन हो ही नहीं सकता। आपका यही कदम आपके भविष्य के लिए शुभ फलदायक रहेगा।
राशि मिथुन रोमांस,
आज आप अपने को पार्टनर के सपनों में खोया पाएंगे। गहरे प्यार के समंदर में गोते लगाते रहेंगे। आप अपने पार्टनर के साथ इस स्थिति को हमेशा देखना चाहते हैं। आज आपके लिए ऐसा करना ठीक है, पर कल से अपने पैरों को जमीन पर टिका कर चलें।
राशि मिथुन करियर,
आज आप अपने निश्चित लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। अगर आप अपने काम की रूपरेखा को सुधारना या बदलाव लाना चाहते हैं तो अपने इस लक्ष्य को पाने के लिए निरंतर मेहनत करते रहें। इससे आपको जल्दी सफलता मिलेगी। याद रखें कि हर सफर पहले कदम से ही शुरू होता है। इस समय आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है।
राशि मिथुन फाइनेंस,
आज आपको महसूस होगा कि आपने कुछ वित्तीय परेशानियों से निजात पा ली है। कहीं से अचानक आए हुए धन के कारण आप राहत महसूस करेंगे। आपको अपने धन को लेकर जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेने चाहिए। आपको आने वाले समय के अप्रत्याशित अवसरों के लिए निवेश करना चाहिए। आज का आपका वित्तीय भविष्य थोड़ा सा डांवाडोल है।
राशि मिथुन हेल्थ,
व्यस्त जीवन शैली में असुरक्षित खाने से आप बीमार पड़ सकते हैं। अच्छी सेहत के लिए आपको अपने खान-पान को और बेहतर करना होगा। गेहूं और हरी सब्जियों को अपनी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बनाएं और साथ ही व्यायाम पर भी ध्यान दें।
राशि कर्क ओवरव्यू,
आज आपका रुझान आध्यात्म की ओर रहेगा। अपने असली रूप को पहचानें और आध्यात्मिक ज्ञान को बढ़ाने की कोशिश करें। इस राह पर चलने से आपको बहुत लाभ होगा और शांति भी मिलेगी। इससे आपके स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा।
राशि कर्क रोमांस,
आज आप सभी का ध्यान अपनी ओर केंद्रित पाएंगे। जहां-जहां आप जाएंगे, लोगों के विशेष आकर्षण का कारण बन जाएंगे।
अपनी इस खूबी को यूँ ही व्यर्थ में ना गंवाकर आप ज़िंदगी को प्यार से सराबोर कर लें।
राशि कर्क करियर।
अगर हो सके तो अपनी समस्या सुलझाने के लिए अपने सहकर्मियों की मदद लें। समय पर की गई उनकी मदद से आपको फ़ायदा होगा। आपको कुछ और जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं, क्योंकि आपका बॉस चाहता है कि आप थोड़ा और सहयोग दें। अपने करियर के लिए आपको ये जिम्मेदारियाँ स्वीकार कर लेनी चाहिए। इससे आपको लंबे समय में बहुत लाभ मिलेगा।
राशि कर्क फाइनेंस।
यदि आप किसी व्यापारिक ऋण के लिए आवेदन करने की सोच रहे हैं, तब आज का दिन श्रेष्ठ है। आज के दिन आवेदित किए गए ऋण के सफलतापूर्वक पास हो जाने की संभावना है। सभी प्रपत्रों और कागजों को सही तरीके से जमा करते हुए बैंक में दें, क्योंकि इन कामों के लिए आज का दिन खास है।
राशि कर्क हेल्थ।
कफ और जुकाम से सावधान रहें, क्योंकि आज आप छोटी छोटी बीमारियों से परेशान हो सकते हैं। आपको इन छोटी बीमारियों में सतर्क रहने की आवश्यकता है।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप अपनी सीमाओं से बाहर आकर कोई जोखिम उठाना चाहेंगे। आप अपनी ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहेंगे, जैसे आपके रिश्ते, आपका व्यवसाय आदि। साथ ही आप रोमांच भरे खेल भी खेलना चाहेंगे। आज आपका मन जो कुछ भी करने को करे, वही करें।
राशि सिंह रोमांस।
आप में से जो शादीशुदा हैं, आज गैर ज़रूरी बहस के कारण अपने रिश्तों में बाधा महसूस करेंगे। आज के हालात आपको अवैध संबंध की ओर धकेलेंगे। आप दूसरे के प्रति आकर्षण का अनुभव करेंगे। आप लंबी सांस लेकर एक बार दोबारा सोचें और ऐसा काम न करें जिससे आपको बाद में पछताना पड़े।
राशि सिंह करियर।
आज आपको अपने परिवार की तरफ़ से कोई व्यावसायिक प्रस्ताव मिल सकता है, जिसके बारे में आप विचार करेंगे। शायद पहले आप इस व्यवसाय से नहीं जुड़ना चाहते थे, लेकिन अब इस बारे में सोच रहे हैं। लेकिन अभी भी आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए। जो भी निर्णय लें, सोच समझ कर लें, क्योंकि अगर एक बार आप इस व्यवसाय में घुस गए तो फिर उसे छोड़ना मुश्किल हो जाएगा।
राशि सिंह फाइनेंस।
आज का दिन तो ऐसा है जैसे आमदनी अठन्नी, खर्चा रुपया। कमाई से ज़्यादा आज खर्चे के संकेत हैं, इसलिए गैर ज़रूरी चीज़ों को खरीदने से बचें। अपनी जेब को थोड़ा तंग करके चलें। इस तरह से आप खर्चों के बोझ से बच निकलेंगे।
राशि सिंह हेल्थ।
अगर आप जोड़ों के दर्द से जूझ रहे हैं तो ये आपके लिए बेहतर समय है। आप कुछ हल्के व्यायाम कर सकते हैं ताकि आप स्वस्थ रहें और शरीर मज़बूत हो। जोड़ों के दर्द के कारण आप व्यायाम बंद न करें, अन्यथा आपकी शारीरिक संक्रमण शक्ति प्रभावित हो सकती है। अपने स्वास्थ्य को महत्व दें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आपकी स्वच्छंद सोच आज एक खास जगह बनाने में आपकी मदद करेगी। आज आप चाहे कुछ भी करें, लेकिन अपने अंदर की आवाज़ के बताए रास्ते पर ही चलें। आप वो इंसान हैं जो कभी भी खतरा मोल लेने से नहीं डरते।
आप इसी तरह आगे बढ़ते रहें और आप पाएंगे कि जो लोग आपकी निंदा कर रहे थे वो भी अब आपके साथ ही हैं।
राशि कन्या रोमांस।
प्यार की दुनिया में आज आप संभल के आगे बढ़ें, क्योंकि आज कोई आपको ब्लैकमेल कर सकता है। अगर पिछले दिनों आपको किसी ने धोखा दिया है तो आप अब उनके बारे में दोबारा सोचें। गंभीरतापूर्वक सोचें कि ये व्यक्ति जो प्रस्ताव कर रहा है, क्या क्षणिक उपलब्धि के लिए अपने को जैसा बता रहा है वैसा है। आप आज स्वयं रक्षात्मक रहें।
राशि कन्या करियर।
आज आप पाएंगे कि आप अपने काम और रुचि के मध्य अच्छा संतुलन स्थापित कर पाएंगे। आपको अपने समस्त विचारों को एकत्रित कर उनका सृजनात्मक उपयोग करना चाहिए। अपनी प्रतिभा देखकर आप स्वयं भी आश्चर्य करेंगे।
राशि कन्या फाइनेंस।
जो लोग व्यापार में हैं, उन्हें आज कोई बड़ा आर्थिक लाभ मिलने वाला है। साथ ही आपकी साख भी कायम होने वाली है। आप और आपकी कंपनी की अच्छी तरक्की होने वाली है। इस बदलाव का अपने काम की जगह पर सकारात्मक उपयोग कीजिए। इसके लिए नए संपर्कों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
राशि कन्या हेल्थ।
अगर आप विद्यार्थी हैं तो आज आप कुछ परेशान रहेंगे। आप जो अपनी पढ़ाई पर घंटों बिता रहे हैं, उसका आपकी सेहत पर भी असर पड़ेगा। पढ़ते समय अपना मन न भटकाएं और बाद में आप महसूस करेंगे कि आपके पास सोने के लिए भी पर्याप्त समय है।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आपको एहसास होगा कि आए दिन आपके घर में छोटी-छोटी बातों पर झगड़े हो रहे हैं। परिवार के सदस्यों के बीच मतभेद बढ़ रहा है। आज आपके किसी प्रियजन का मूड खराब भी हो सकता है। अच्छा होगा कि आज आप किसी बेकार की बहस में ना पड़ें। धैर्य और नम्रता से काम लें।
राशि तुला रोमांस।
रोमांस की दुनिया में आपके खाते में आज पुनः मिलन का योग है। आज आप अपने पुराने पार्टनर से मिल सकते हैं। आने वाला व्यक्ति आपको हैरत में डाल देगा। मौके का लाभ उठाएं।
राशि तुला करियर।
यदि आप मीडिया या टीवी के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आज का दिन श्रेष्ठ है। आपको अपना अच्छे से अच्छा प्रदर्शन करना है जिससे सही सराहना और काम मिल सके।
राशि तुला फाइनेंस।
आपको लगेगा कि आपके घरेलू संपर्क इन दिनों आपके काम नहीं आ रहे हैं। दिन भी आपके पक्ष में नहीं चल रहे, इसलिए घरेलू बाजार की बजाय विदेशी बाजार पर ध्यान केंद्रित कीजिए। विदेश से आर्थिक लाभ के अच्छे संकेत हैं। इस समय आपने विदेशी ग्राहकों पर ध्यान केंद्रित करें।
राशि तुला हेल्थ।
आज आपको सड़क दुर्घटनाओं से बचकर रहना होगा और अगर आप मोटरसाइकिल चालक हैं तो बेहद सावधानी की जरूरत है। वाहन सावधानी से चलाएं। अगर आप समझदार हैं तो सड़क दुर्घटना होने से बचा सकते हैं और ये आप पर निर्भर करता है।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
विद्यार्थियों के लिए आगे पढ़ने के लिए समय अनुकूल है। आपको खुद को सुनियोजित करना चाहिए। जो आप करना चाहते हैं उससे संबंधित हर पहलू पर ठीक से सोच विचार कर लें।
आज आपको अपने सभी अवसरों में से सबसे अच्छे अवसर को चुनना चाहिए।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज हालात कुछ ऐसे होंगे कि आप अपने प्यार को भरपूर रूप से नहीं पा सकेंगे। उन हालात पर काबू पाने के लिए अपने अहम को एक तरफ करके जिंदगी का भरपूर आनंद अनुभव करें। आप अपने चाहने वाले के साथ मस्ती का अनुभव करेंगे।
राशि वृश्चिक करियर।
आज आप काम के बोझ से घिरे रहेंगे। आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि सफलता के लिए एकाग्रचित होकर काम करना बहुत जरूरी है। इस समय तनाव को दूर ही रखें। हालांकि सफलता बहुत ही धीरे मिल रही है, लेकिन फिर भी चिंता ना करें। उन स्थानों पर अपना ध्यान केंद्रित करें जहां अभी आगे बढ़ने की जरूरत है।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
यदि आज आप अपने निवेश को केवल शेयर एवं स्टॉक बॉन्ड से अलग करना चाह रहे हैं तो आपको घरेलू या व्यावसायिक जमीन जायदाद में निवेश करने का मन बना लेना चाहिए। आज आपको जमीन जायदाद में चुनाव करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन यदि आप इस पर पुनः खोजबीन करते हैं तो उसका परिणाम भी सकारात्मक हो सकता है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, मगर चिंता ना करें, ये थोड़े समय की बात है। आपके लिए बेहतर होगा कि आप आलसपन से बचें। ध्यान रखें कि आज आप टहलने जरूर जाएं, इससे आपकी सेहत में सुधार आएगा। अगर आप इसे अपने रोजमर्रा के जीवन में शामिल कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। कोशिश करें कि आप जिम जाएं, क्योंकि व्यायाम आपके लिए बहुत जरूरी बन गया है।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आपको घर और काम में बहुत बोझ सा महसूस होगा। बहुत से लोग आपकी सलाह मांगेंगे। आप ईमानदारी से सबको सलाह दें और जो काम आप कर रहे हैं उसकी पूरी जिम्मेदारी लें। ये बुरा वक्त जल्दी ही बीत जाएगा और सब कुछ सामान्य हो जाएगा।
राशि धनु रोमांस।
आज आप चाहेंगे कि आप अपने चाहने वालों से घिरे रहें और आपको अतिरिक्त उत्साह एवं जोश मिल सके जिसकी आपको जरूरत है। आज आप पहचान करने में सक्षम होंगे कि कौन आपके पक्ष में है और कौन विपक्ष में। यदि आप अपने साथी को अपने पक्ष में पाते हैं तो क्यों ना सदा के लिए रिश्ता कायम कर लिया जाए।
राशि धनु करियर।
लंबे समय से चली आ रही आपकी कोई इच्छा आज पूरी हो सकेगी। विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम बहुत अच्छा रहेगा। अपने परिणाम से उन्हें खुशी व आश्चर्य दोनों ही होंगे। जो लोग व्यवसाय में हैं वो पाएंगे कि उनके लंबे समय के कुछ लक्ष्य पूरे हो रहे हैं। इसके लिए आपको खुद को शाबाशी देनी चाहिए, क्योंकि इसे पाने के लिए आपने बहुत मेहनत की है।
राशि धनु फाइनेंस।
आप निवेश की सोच रहे हैं। निवेश के लिए सारे विकल्प तलाशिए। आप संपत्ति और दूसरे किसी निवेश का तो मन बना ही चुके थे, लेकिन निवेश के लिए और कई सारे अच्छे विकल्प देखकर आप हैरान रह जाएंगे। तो क्यों नहीं इसे तलाश लें?
आज आपको कुछ ऐसी नई नई जानकारियां मिलेंगी जिससे आपको बड़ा आर्थिक लाभ होगा।
राशि धनु हेल्थ।
आज आप ऊर्जावान और तनाव मुक्त रहेंगे। ये आपके लिए बहुत अच्छा आश्चर्य होगा। इन दिनों को खूब मस्ती में गुजारें क्योंकि कम तनाव और खुशनुमा मूड आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा होगा। आज आपको बाहर जाकर मस्ती करने का मौका मिलेगा, इसलिए इन दिनों को मस्ती में गुजारें।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज अपने लिए बड़े सपने देखने का दिन है। आपको जिंदगी में क्या करना चाहिए? आज ही उन सब चीजों की सूची बनाएं जो आप अपने जीवन में करना चाहते हैं। इस दिशा में किए गए प्रयास बहुत ही लाभदायक रहेंगे। आज से ही अपने जीवन के उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में काम शुरू कर दें।
राशि मकर रोमांस।
अपने प्रेम प्रसंग बढ़ाने के लिए अपने साथी को संदेश भेजें। इससे आपका साथी इस संबंध को बनाए रखने व आगे चलने की आपकी इच्छा के बारे में जानेगा। आप जो कहें वो सच्चा व उत्तेजना भरा हो, मगर साथ ही साथ अपने साथी को ये जताएं कि आप कितने सच्चे व उत्सुक हैं। कुछ भी सिर्फ इसलिए ना कहें कि आपका प्रेमी उसे सुनने का इच्छुक है।
राशि मकर करियर।
ऐसे बहुत से समय हैं जबकि आपने अपने करियर में बहुत कुछ रचनात्मक व चतुराई से करने की कोशिश की है। अब फिर से वो ही समय आ गया है जबकि आपको फिर से उसी जुनून से काम करना होगा। इसके परिणाम आपकी उम्मीद से भी ज्यादा होंगे।
राशि मकर फाइनेंस।
जो लोग घर खरीदना चाह रहे हैं उनके लिए आज का दिन भाग्यशाली है। आज बिना किसी भागदौड़ के मनचाहा घर मिल जाएगा। घर खरीदने के लिए अगर कर्जा लेना चाह रहे हैं तो आज आवेदन करने का अच्छा दिन है। जो भी हो, घर खरीदने के मामले में आज आपको बड़ा अच्छा फल दिखेगा।
राशि मकर हेल्थ।
आप काल्पनिक विचारों को अपने लक्ष्यों के आगे न आने दें। आज आपको यह समझना होगा कि काल्पनिक विचार कभी सच नहीं होते। आप बिना बात की परेशानी न लें जिससे आपका स्वास्थ्य खराब हो। आप अपने शरीर, खान-पान और व्यायाम पर ध्यान दें।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आपका सामाजिक जीवन बहुत सी गतिविधियों से भरा रहेगा। आप अपने दोस्तों के साथ खूब मजा करेंगे और साथ ही अपने काम में मिली सफलता का भी मजा लेंगे। इस समय का पूरा आनंद लें क्योंकि बाद में आपको बहुत सी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आपके प्रेम प्रसंगों में मुश्किल आ सकती है क्योंकि आपका साथी कुछ समय के लिए शहर से बाहर जा सकता है, मगर चिंतित ना हो। दूरी आपके संबंध को अधिक मजबूत बनाएगी। वह आप समझेंगे कि आप एक दूसरे को कितना चाहते हैं। आप साथी की कमी महसूस करेंगे व फिर मिलने पर आपके संबंध में नई उत्तेजना व नई प्रेम भरी शुरुआत होगी।
राशि कुंभ करियर।
फिल्म जगत से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन महत्वपूर्ण है। आज किसी भी मौके को ना चूकें।
व्यवसायियों को अपने कार्यक्षेत्र या मित्रों की ओर से अच्छी खबर मिलने की संभावना है। इन अवसरों को हाथ से न जाने दें। इन सफलताओं से आर्थिक लाभ भी मिलेगा।
राशि कुंभ फाइनेंस।
आज आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी। इसके लिए अपने व्यावसायिक साथी का धन्यवाद कीजिए। आपके व्यावसायिक साथी या व्यापार साझेदार की तरफ से यह बड़ी मदद है, इसलिए उसका शुक्रिया अदा करें। ध्यान रखिए, उन्होंने ये मदद नहीं की होती तो आपकी माली हालत आज अच्छी नहीं हो पाती।
राशि कुंभ हेल्थ।
सेहत के प्रति सावधान रहें, क्योंकि आपको बुखार हो सकता है। अगर आपको तेज बुखार है तो आराम करें और कोशिश करें कि आप कोई भी तनाव से संबंधित काम ना करें, इससे आप बीमार पड़ सकते हैं। अपना ख्याल रखकर आप जल्दी ही बीमारी से निजात पा सकते हैं।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपके किसी यात्रा पर जाने का योग बन रहा है। आप शायद इस यात्रा पर परिवार के साथ जाएं। शायद ये छोटी सी ही यात्रा हो, लेकिन इसका आपके जीवन में बड़ा महत्व होगा। आप इस यात्रा का पूरा मजा लें।
राशि मीन रोमांस।
अपने संबंधों में आपके द्वारा लाए गए बदलाव आज अपना असर दिखाएंगे। आपके संबंध पहले से काफी बेहतर बनेंगे व लंबे समय तक रहने वाली मधुरता की नींव पड़ेगी।
राशि मीन करियर।
हालांकि आपकी नौकरी ठीक से चल रही है, फिर भी आप पाएंगे कि आपके लिए काम के कई ऐसे दरवाजे खुले हुए हैं जिनकी कि आपने कल्पना भी नहीं की थी। जो योजनाएं आपके हाथ में हैं, उनके अलावा और बहुत सा काम आपके हाथ में रहेगा। कार्यक्षेत्र में मिलने वाले शुभ समाचार को सुनने के लिए अपने आंख कान खोल कर रखें।
राशि मीन फाइनेंस।
आज का दिन किसी भी प्रकार के ऋण आवेदन के लिए बड़ा ही शुभ है। खासकर यदि आप वस्त्र व्यवसाय में हैं, तब इस मुद्दे पर आज ही बातचीत करें। आज के दिन इस मुद्दे पर की गई बातचीत अथवा आवेदन सफल ही होगा। आज ही अपने बैंक से ऋण अथवा धन की वृद्धि के लिए बात करें।
राशि मीन हेल्थ।
आज आप किसी छोटी बीमारी से ग्रस्त हो सकते हैं, जैसे दांत दर्द, सिर दर्द आदि। आपको जो दर्द है उससे हालत का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। दर्द का तुरंत उपचार करें, परेशानी जल्दी ही खत्म होगी। अगर लंबे समय से दांत में परेशानी है तो डॉक्टर को दिखा दें।